जेहंत फीचर ओफ इंडिया वरोफ स्वागत है मैं हूं इमांग सुपमार और आज कि इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं हम लोग डिक्सन टेक्नोलोजी लिमिटेट कंपनी के बारे में देखें डिक्सन का नाम आपने काफी बार सुना हो बिसिकली यह कंपनी काम क्या कर प्राइस इसमें टूट चुका है यानि कि इसके प्राइस में एक हजार से ज्यादा गिराओ पिछले दस दिनों में देखने को मिली है यहां पर आप देखेंगे इस कमपनी के पिछले 6 मंत में तो शिक्समांत में 30 परसेंट का सबस्ट टूटा है और पिछले एक मन्त में टूटा है यानि कि पिछले 6 मंत में जितना इस टूटा उससे ज्यादा तो सिर्फ एक मन्त में इस टूट चुका है तो आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे समय नजदिक आ रहा है इस टूटने की जो प्राइस निचे रहा है उसकी राफतार काफी तेज होती जा रही है एक दिन में बात करें तो एक दिन में जानी कि आज की दिन सकते हैं तक्रिवन यह स्ट razón का सब्सक्राइब करस पाइज प्रसें थ्ला आपको इनुआ है इचक्शन लाफत टेकनोलोजी में horror I इसको बनाने काम करती है इसका मेजर काम क्या है तो इसका मेजर काम क्या है तो इसका बहुत बड़े सिच्दारी है भारत के बजारों पर और देखेंगे तो इसका मार्केट के तक्रिवर 15,000 क्रोंड का सबस्वास है अलागी कम हो के आए 15,000 क्रोंड का सबस्वास काफी तेजी से नीचे की तरफ आ रहा है आप यहां पर चांट पर जो देखेंगे तो चांट पर देखेंगे यह वह लाय रिया इसका रेश्टेंस और अभी 25,000 के आसपास आ गया है तो देखेंगे इसके पीछे गिरावट की जो वाज़ा है उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं क्यूंकि क्वार्टर के नंबर आये हैं क्वार्टर के नंबर काफी निरासा आ जाना करा है निरास्त करने वाले रहे हैं इसलिए इसके श आप देख सकते हैं कि अभी तक पिछले क्वार्टर में यानि सितंबर क्वार्टर में जो आप देखेंगे सितंबर क्वार्टर में कंपनी को 39,60 रुपेगा प्रोफिट हुआ था लेकिन इस बार कम होकर सिर्फ 245 क्रोन रह गया है इसी वज़ए से कंपनी के प्रोफिट म कंपनी के जो करजें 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 कम होते हैं कंपनी के पास फिलाल 430 क्रोन रुपेगा करजें पिछले क्वार्टर में बात करेंगे तो फिरी जो कैश्फ फ्लो होता है इसको एक ये कंपनी का बढ़ती बाधे जरू दिखा यह अची बात है पैसा है और जो करजें जो डेप्ट है वो कम हो रहा है तो यह कहीं ना कहीं एक सकरात्मा खबर है इसके बीच वहीं पर देखेंगे तो इस कमनी के जो शेर होल्डिंग लेकिन जो फाई आई होते हैं उनकी सिदारी बढ़ी है और बाकी पॉब्लिक सिदारी तो इस स्टॉक में है कुल बात यह है कि देखिए जो टेकनोलोजी लिमिटेट कंपनी है यह लंबी रेस का गोड़ा है कहीं नहीं प्राइस नीचे आने से घबडाना नहीं है क्योंकि यह कहीं आप देख रहें कि मार्केट में नीचे आ रहा है इसकी वजह से इसके प्राइस में भी गिराउट हलक अब देखने को मिल रहा है हाला कि इसको हलका पूर्ट नहीं कहें काफी तूटा है जो टूटने के पिछे वजह मैंने बताई कि एक क्वाटर के रिजल्ट खराब आया है इसके बाद जो क्वाटर के रिजल्ट आएगा उसमें यह अच्छा पर देशन करेगा नहीं करेगा तो उसके अगले क्वाटर में अच्छा परदेशन करेगा तो जैसे जैसे कमपनी अच्छे परदेशन करेगा रिजल्ट में सुधार होगा प्राइस तूपर गति रप जाएगा तो आने वाले समय में डिक्सन टेक्नोलोजी में आपको अच्छा खाधा हो सकता है बाकि यह अगले वीडियो में तब तक धन्यवाद शुक्रिया